जे ए ए ए ए ए ए ए ए ए टी फिजिक्स जैसे को संबर 18 आपने अभी भी देखा कुछ बता भी रहो और इस वीडियो की dement ये है कि कुछ कुछ कौस्छन का रास्ता तक भी नियंदा कि सुरू कैसे को क्योंचन पूरा सब्ज्जम आजाता हैusta 15 से रास्ताần नियुक्त शुरू कहां से करें और तो रास्ता नियंदा तो फिर रे और को सेंटर ओफ मास का कॉंसेट बड़ा इंपॉर्ट है यह तो कॉस्टन तो होते होता है सटाक्स हो जाता है कि दो दिन स्टेप में का इन खता में अब यह कॉस्टन 18 जो आपके सामने से कि यह सेमिस्ट्रक्लर पार्ट है एवरिटिंगी स्मूथ इड़ा फ्रीटू मूव और स्मूथ सर्फेस और इस स्ट्रिंडर वह स्ट्रिंडर कर रहे हैं और यह चोड़ दे जाती है तो यह यह चलेगा लिहाजा इसको भी द्याजर चल्न अपड़ेगा जानना चाहरा है कि जब इसको छोड़ दो गया और यह लौवेस्ट पॉइंट को क्रॉस करेगी उस वक्त यह कहां पहुच जाएगा सिंड्रिकल गोड़ी जब लौवेस्ट पॉइंट करा जाएगी उस वक्त तक यह ब्लोग और मास एम कितना हो मूव कर जाएगा पहला पार्ट और दूसा पार्ट उसी समय जब यह बेस्ट बोटम पर जाएगी और यह उतना संग जाएगा उस वाद इसकी स्पीड क्या रह पूछ रहा है वेरिंपॉर्टेंट क्योंग देखिए सेंट्र ओव मास और कॉंसेट्ट है कैसे लेगा प्यारे बचो शिंड्रिकल बॉड़ी और इस ब्लोग में एक्षन एक्षन भरी लग रहा हूं पर इस सिस्टम में जोगी सिंड्र और इस बोड़ी से मिलके बनावा स सिस्टम है इसके उपर बहार से कोई फोर्स काम नहीं कर रहा है सिवाए ग्रेविटी के है ग्रेविटी निच्छे काम करते है हमेशा इसलिए छोड़ते वक्त और यहां आते वक्त सेंट्र ओव मास निच्छे जरूर आएगा अवस्या आएगा पर प्यारे बच्छों होज अग्रेविटी तो सिफ्ट होने वाला नहीं है आपो गए रियक्षन तो लेगी जगा जगा टेटी मेटी प्यारे बचों एक्षन रियक्षन दुनों लगेंगी पर अग्रण्दू इस सिस्टम पर भाहर से लगना वाला कोई भी फोर्स नहीं है सिवाए ग्रेविटी है ग तो सेंटर ओफ मास इसके एफेट में निच्च जरू जाएगा पर होईजेंटल कोई फोर्स नहीं सिस्टम पर बाहर से एक दुसरे को बले ही हो तो सेंटर ओफ मास होईजेंटल दो मूर नहीं करेगा क्लीन कॉंसेट है अगर यह सिरिंडर ना होता तो इस बलोग की लाइनों सिमेट्री यह है इस बॉड़ी का सेंटर ओफ मास इस लाइन पर कहीं है क्योंने सिरिंडर रहा एक एक से लाइन यह होगी है इसके बदले इतना ही मास अगर पॉइंट डूप में कंसरी करना पड़े इस लाइन पर करना पड़ेंगा यह सेंटर ओफ मास की परिवासा है डेफिनीशन यह हैं प्रिवास अगर भारेवाला इसको मान जो तो इसके प कि प्रिवास है क्यों मैंने तिल्म में लाइन की जी प्यारे बच्छों की सेंटर ओफ मास की यह लाइन ना तो लेफ्ट हटे के लाइट हटे की यह यहीं पर ही रहेगी जो लोक और सिंडर तर अना जाना पड़े जब यह बॉड़ी बॉटम पर जाएगी तो थ्यान देना वाली बात है कुछ इतना बड़ा पॉस्चन नहीं है इसकी सेंट्र उफ मास इस लाइन पर था और रहा सा वह भी पर आगए अब दोनों सेंट्र उफ मास एक लाइन पर एक इस सिस्टम सेंट्र मास इसे लाइन पर परंतु वो लाइन तो यह है वालेटी पहले से यानि कि जब इन दोनों के सेंट्र उफ मास एक वर्टिकल लाइन में आ जाएंगे तो वो वर्टिकल लाइन इससे कॉंसिडेंट भी हो जानी चाहिए क्योंकि वर्टिकल लाइन इधर उधर शिफ्ट नहीं होरी है सेंट्र कि वो मुमेंट जो सिंडिकल लोवेस्ट पर आदाएगा ऐसा होगा अब सेंट्र उमाद दोना इसलाइम पर है और यह वह उनी थी जो पहले थी बस इसी बात को चाहता हो दुबारा सुन लो पॉज करके भेज़ा खाले करो हैं यह चिस समय आगी तो आप बहुत बड़ी बात प्राप्त कर लोगा उसे बाद दो बाड़ी का जो सेंट्र उमास होता तो उन्हें बड़ा असान तरिकाव उता रखा इधरा वाला मास इंट तो यह संट्र उल्ड उसकी डिस्टाइज सेंट्र उपास से तो यह जो कितना सर्गा वोगा यहसें इत्ता सरक। यहां पाला खाली हैंद कितना सर्क। यह में निकालना है इस x value में निकालना है कि यह किता सरग्य है और ट्रोल्ड किता जलब सुच रोग यहां से लेके यहां तक radius ती बड़े वाली capital R उसमें से small r मैनस करतो तो यह वाला gap है total capital R minus small r उसमें से x माइनस करतो तो यह वचेगा capital R minus small r minus x बस इधर यह वाला मास है small n और इधर capital R बामास है बस इस्टाट दीगे यह हो जाएगा R minus r minus x इसको इधर वाला मास capital M into x बस ऐसे गाँ दो M into r minus r h हो तो और minus mx उते जाएगा plus mx mx plus mx x को में जाएगा बचेगा m plus m वो पॉन में जाएगा तो माँ बचेगा सिक x x और m plus m किसमें रिचे देगा M into r minus r upon m plus m is the function दो लाइन में खाद हम जिसे यह भी नहीं पता चलाता है कि शुरू कहसे करें कहां से करें क्या करें यह है importance of center of mask दूसरा इस सिदी में इसकी speed क्या हो जाएगी it has to be fine तो बहार खड़े वे व्यक्ति के respect में इसकी speed निकाल नहीं है इसकी speed मानलों भी है इसके respect में इसके respect में कुछ तेज रही होगी पर इसके respect में उतनी तेज रही होगी कि साथ साथ इसके साथ पिछे बट रहा हो इन्हें से कुछ कमने ज़ा लिए हमें सारी बात stationary और जोड़े के respect में कर नहीं है तो पहले तो आप लीजिए according to law of conservation of moment I want to law of conservation of momentum देखें शुरू में कोई momentum ने था तो जब यहां पहुँए अथर भी कोई momentum ने रहा ना चाहिए अर्था ब्लॉक का जितना इधर हो गया उतना ही इस सिलिंडर का इधर हो गया ताकि net अब भी जुरू ही रहे यानि कि जब यह इधर आ गया तो अगर यह इसके रिफस्ट ने होता तो वी माइनस भी करना पड़ता है हमने इसके रिफस्ट ने आए यह गया होगा यह तो इससे हमें इसका ब्लॉक का मास ने ना है तो इसको इलिमिनेट करना आपड़ेगा तो V को अलग कर लिजे MV upon M और अग एनर्जी लो लाओ तो वाज कहीं किता According to Law of Conservation of Mechanical Energy देखेजिए जब यहाँ था और छोड़ दिया तो सिर्फ Potential Energy में कमी आई जो कि दोनों व्लोग की काइनेटिक एनर्जी की रूप में चली जितनी दोनों की मिलागी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी उतनी उस सिलिंडर की Potential Energy में कमी आगी हो That's all तो Mg कितना हाइट निचे करिया हो पहले यह सेंटर यहाँ था और अब यहाँ आगी यहाँ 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 निचे करिक एनर्जी कमी होगी जो कि किस रूप चलेगे अब दुना ब्लोप से काइन्डिक एनर्जी करिक हो Half mvSq. जिलिंडर का उस तरह Plus Half mvSq. ब्लोप का इस तरह जितने पॉटें कमी होगी उतनी काइन्डिक एनर्जी में बट से हो काइन्डिक एनर्जी अद दोना ब्लोप से बट लिए That's all और इसको एलिमेंट करने लोगी को कैटली लिए में ने काम लगा है वस्स, that's all mg r minus r is equal to half m और v square this m square v square upon small m square plus half m v square इससे ये square कट कर दीज़े और आप क्या करेंगे कि उसमें से आप क्या आएगा एक तो half common आएगा और capital m v square कम लिएगा half m v square तो एक m बचाएगा और निची एक m बचाएगा m upon m plus वह तो पुरे बार चलाएगी और इस हैड बचाएगा m d r minus r बचाएगा तो half m v square L cm m capital m plus m mg r minus r m m m m m m m m m r r minus r upon m r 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 upon capital m into capital m is the r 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 बढ़ते रहें, खुश रहें, और उच बुलंदों के और बढ़ते रहें